Hello student, myself Usha Vimani. I will teach you science subject for class 7. Class seven में हम आज पढ़ेंगे चैप्टर नंबर फोर जिसका नाम है physical and chemical changes. Student हमारी लाइफ में बहुत सारे चेंजेस आते हैं तो कुछ चेंज होते हैं उसको हम बोलते हैं physical चेंज और कुछ चेंज होते हैं हम उसको बोलते हैं केमिकल चेंजेस बोलते हैं। अब physical चेंज और chemical चेंज क्या होते हैं हम इसके अंदर पढ़ेंगे, इस चैप्टर के अंदर हम डीपली पढ़ेंगे। Change is a universal phenomena. आपको पता है जो चेंज है हमारी लाइफ का एक यूनिवर्सल फिनोमेना है। Change take place around us all time. हर बार हम कहीं पे भी जाते हैं थोड़ा चेंजेस आता है, या हम कहीं जाते हैं तो हमें थोड़ा चेंजेस आता है। तो चेंजेस क्या होते हैं, टू प्रकार के होते हैं, physical और chemical change. Think about the following: making test, making toast, toast banana, a firework display, एक आग का काम करना, a space shuttle taking off, a plant growing, they all in a common, they are involve in a chemical changes, is called chemical reaction. ये सब क्या है हमारे केमिकल चेंजेस है। हमको पता है क्या टोस्ट कैसे बनता है, तो ये क्या है हमारा केमिकल चेंज है। प्लांट अपना खाना कैसे बनाते हैं हमको पता है क्या? नहीं पता है। उसके अंदर कैसे क्या रेस्पिरेशन हो रहा है, कैसे वो अपना खाना बना रहा है, हमको नहीं पता। तो हमारा क्या होगा, केमिकल चेंज। फॉर एग्जांपल, हम हमारी बॉडी में आईज, नोज, हैंड सबको देख सकते हैं, देख सकते हैं, तो वो क्या हो गया हमारा physical चेंज। और physical, और अगर हम खाना खा रहे हैं तो जो हम खाना खा रहे हैं वो आ, क्या उसके बाद खाना खाने के बाद जो हमारी प्रोसेस चल रही है वो क्या हम देख सकते हैं? नहीं, तो वो हमारा क्या होगा, केमिकल चेंजेस। उसमें क्या आएंगे, chemical changes. In physical changes no new substance is found. Physical change में भी कोई भी नया सब्सटेंस नहीं बनता है, उसको हम बोलते हैं फिजिकली। और केमिकल चेंज में कोई ना कोई नया सब्सटेंस बनता है। अब आप बोलेंगे physical चेंज और केमिकल चेंज मीनिंग आपको क्लियर नहीं हुआ होगा, तो हम हम उसको डीपली में पढ़ते हैं। तो physical change, a change in which only the physical properties of any substance are change, सिर्फ उसकी physical प्रॉपर्टी चेंज हो रही है, उसमें कोई भी नया प्रोडक्ट नहीं बन रहा है। इसका एग्जाम्पल अगर मैं आपको बताऊं तो देखिए जो ये वाटर है, अगर हम वाटर को ठंडा करेंगे तो क्या होगा, आइस बनेगा। और वाटर को हम अगर गर्म करेंगे तो क्या होगी, स्टीम बनेगी। तो देखिए वाटर तो हमारा वही है, वही है, इसका जो है क्या सब्सटेंस चेंज हो रहा है। इससे अब हम वाटर को आइस में कन्वर्ट करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, physical चेंज हो जाएगा।
Physical change are temporary reversible, थोड़े टाइम के लिए होता है। देखिए अगर जब हम आइस को कन्वर्ट करना होगा वाटर में, तो अगर हम आइस को पिघला देंगे तो वाटर में कन्वर्ट हो जाएगी, और अगर हम पानी को ठंडा कर देंगे तो वो वाटर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो मतलब physical चेंज को हम रिवर्सिबल कर सकते हैं। रिवर्सिबल मतलब अपनी पोजीशन पर उसको हम वापस लेकर आ सकते हैं। जैसे कि आपको ये एक्टिविटी 1 दे रखी है, इस एक्टिविटी में बोला है कि एक बलून लो, उस बलून को आप फुलाओ। जब आप उस बलून को फुलाओगे तो क्या होगा, वो इस तरह का बन जाएगा, बन जाएगा। लेकिन अगर हम उस बलून में से वापस गैस को निकाल दें तो वापस अपने इसमें, अ, नेचर में आ जाएगा, जिसको हम बोलते हैं इन्फ्लेटेड बलून और डिफ्लेटेड बलून। इन्फ्लेटेड बलून मतलब उसके अंदर हवा भर जाएगी तो उसका शेप चेंज हो जाएगा। Then अगर हम उसमें से हवा निकाल देंगे तो वापस वैसा का वैसा शेप आ जाएगा, इसको हम क्या बोलेंगे, physical चेंज। क्या बोलेंगे हम इसको, physical चेंज। अब हमारी एक्टिविटी टू, एक्टिविटी टू में क्या बोल रहा है कि एक विनेगर में या एक बॉल में अगर आप पानी गर्म करो, जब हम पानी गर्म करेंगे तो बबूले उगने स्टार्ट हो जाएंगे, तो वो पानी का कलर काय में चेंज हो जाएगा, बबूलों में हो जाएगा। तो वो क्या हो जाएगा हमारा physical चेंज। और वापस हम उस पानी को ठंडा करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, वापस अपनी पोजीशन पे आ जाएगा, जिसको हम क्या बोलेंगे, physical चेंज। मतलब physical चेंज अपना साइज और शेप सब कुछ चेंज कर देता है, लेकिन कुछ भी नई चीज़ नहीं बनाएगा। अब हम पढ़ेंगे क्रिस्टलाइजेशन। तो क्रिस्टलाइजेशन क्या होता है वो हम पढ़ेंगे।